खुम मस्ती में आप सभी का फिर से स्वागत है तो आज हमारी रेसिपी है बीना लशुन प्याज के आलू की सब्जी तो हमने ये बॉयल आलू रेले ले रखे हैं और ये टमाटर हरी मिर्च और आधा इंच के तुकड़े अद्रग के तो चलिए बीना लशुन प्याज बीना मसाले के हमने आज आलू की सब्जी बनाएंगे ता आलू की सब्जी बनाने के लिए पहले से हमने आलू को बॉयल करके रखती हैं और टमाटर हरी मिर्च और अध्रग चलिए तो हमने पहले तैयार कर लेते इसके मसाले तो मसालों के लिए हमने किवल हरी मिर्च और पहले हम पीश्ट देयार कर लेते हैं कि आप एक बार बनाएंगे इसका स्वाथ बहुत बार खाएंगे क्योंकि बिना लश्ण प्याज के बहुत त्रैक्ट जरूर करें बना लेते हैं चलिए तो हमने अध्रा कलोशन को अध्रा कलोशन अध्रा हरी मिज का पेष्ट तियार कर लिए है अब चलते हैं टमाटर कट दियो अब सभी टमाटर को हम इस तरीके से छोटे-छोटे कट कर लेंगे चोटे चोटे तुपड़ों में पिस करके कट कर लेंगे इस तरीके से चोटे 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 में कट लग कर लेंगे थाकि मसाले फ्राई हो जल्दी से यह गला इस तरीके से हम सारे टमाटल को कट कर लेंगे चलिए इदर हमारे टमाटर भी कट गए अब आती है आलू की बारी आलू को हम कट नहीं करेंगे इसको तोड़ देंगे ज्यादा बारीक हम आलू को नहीं तोड़ेंगे इस तरीके से हम तोड़ देंगे सभी आलू को तोड़ देंगे बारीक नहीं तोड़ दी है जैसे समोसे के आलू हम तोड़ते है ना उस तरीके से इस आलू को हम पीच से ऐसे दबा के तोड़ देंगे समोसे के आलू भी बारीक नहीं होते है जिस तरीके से यह सब्जी बहुत प्रेश्टी बनती है अगर नौरात्री और आता है जो फास्टिंग होते हैं उसमें बनाई जाती है ज्यादातर सब्जिया उसी समय बनाई जाती है लेकि हम अच्छे लगते था हम बराबर इसको बना के खाते रहते हैं तो चलिए हम इस तरीके से सभी आल अब कोई चीज में भी बना सकते है खुकर में भी बना सकते है यह सबजी इसमें हमने तेल डाल देंगे कोई भी तेल अच्छे से गरम हो गई है अब इसमें डालेंगे एक चमज के बराबर जीरा भीट फिस पत्य खिरा को अच्छी सिर्प पढ़त क्या देंगे उसके बाद अद्रक लसूं का पेशच जो हमने पयार किये अद्रक हरीमीज का पेशच पयार देख है अब किसी मसाले में हम डालनेंके हल्दी पाउडर एक क्दोर से कमी हल्दी पाउडर डाले जब दे चम्माइज दादें अपने पजर के हिसाथे अब अच्छी तरह से मसालो को हम फ्राइए कर लेंगे इसमें प्राइए प्राइए को ज़िए उसमें डालते हैं फट्री कमाटर कमाटर के साथ भी ढालेंगे स्वातम साहिए टींदें तेरो भी राईे केलिएहना समय मारे नए अबसा तक घुल आज़ा घुलिए को अबसा करके मासाले क्याने ंवारे राई पर मसाले ही ह dzi. हमारे मासाले खाना मसालों ने तोड़े हुए आलो तोड़ के रखे पिर आलो इसे डाल देनी हैं अब अच्छा से इसको थोड़ा तेर के लिए हम इसी मसालों में फ्राइ करें को ताकि मसाले के साथ आलो अच्छा से अपके आलोए मसारों के साथ अपिसे श्राई हो गई है अब इसमें डाल देंगे अपनी घ्रेवी के अउप पानी अपने अनसार पानी डालें पदली गाड़ी जो भी हो अपने अनसार पानी यह तक हमें रोटी के साह थाली है तक हमें इस तरीपे से घ्रेवी रखी द verbally मेर्च आफ डाल दे कास्मीरी मिर्च, च्छोटी चमच से एक कास्मीरी मिर्च डालके आछ्छे से इसको सला लें अब इसको अच्छी तरह से धक 2020 मिनध काप टैची है आप ऑफघने देंगे दाइसेको अच्छ disp लिए अच्छा से इसको सब्छा कर देंगे चल्ब इता सब्जी को देखें जाए दिखें तो हमारे सब्जी की क्लर किती खुशर रखाई है इसी तरीके से आप कभी भी हमने सिम्ना में इस लिए डाले हैं ताकि सब्जी में कलर पूरी अच्छी सियाद वो उसमें कोई फ्लेवर नहीं होते आना कोई तीखापन होता है ऑदेखें औरता के लिए नटिख लए जाते है इसी चलके हमें इसमें कासमी बीदे मिर्ट दाले हैं तो छल्य कि करते हैं तो देखिए हमारी सब्जी की कलर कि इतने कूप सुरत है जितने कूप सूरत इस सब्जी दुप होते है दो चल्य को सिब जानम के scaricate बिना मसाल वाली सब्जी आपको अच्छी लगी होगी तब फिर भी लेके एक मज़ेदार रिस्टी रिस्टी के साथ